Dosto Aaj ham baat karenge ki aap apne computer के graphics Driver ko update kaise karenge. Doston yadi aapke computer ka graphics जो है वो काम नहीं कर रहा है तो आप उसे अपडेट कर दीजिए तो आपका ग्राफिक्स काम करने लगेगा। तो अपडेट करने के लिए दोस्तों आपको स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना है और आपको चले जाना है कंट्रोल पैनल में। ये मैं आपको विंडोज 10 में बता रहा हूँ, हालांकि सभी में जितना भी विंडोज है सभी में सेम ही प्रोसेस है कि आपको कंट्रोल पैनल में जाना ही जाना है, चाहे जैसे भी आप है सो क्लिक करके जाएं। यदि आपका यहाँ पे कैटेगरी में बना हुआ है तो आप यहाँ पे लार्ज आइकन में क्लिक कर देंगे तो इस तरह खुल के सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा डिवाइस मैनेजर, तो डिवाइस मैनेजर में आपको क्लिक कर देना है। तो आपके कंप्यूटर का जो डिवाइस मैनेजर है ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा डिस्प्ले अडप्टर। तो यहाँ पे आपको करना क्या है दोस्तों, क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपका जो ड्राइवर रहेगा ग्राफिक्स वाला वो यहाँ पे खुल के सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको राइट क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर अपडेट ड्राइवर दिखेगा, तो यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे सर्च ऑटोमेटिकली में क्लिक कर देना है। उसके बाद क्लोज कर देना है। उसके बाद आपको करना क्या है कि एक बार और जो है अपडेट करना है। इस बार आपको राइट क्लिक करना है, अपडेट ड्राइवर में क्लिक करना है और यहाँ पे ब्राउज वाले में क्लिक करना है, browse my computer for drivers, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके इसमें क्लिक करना है नीचे वाले में। उसके बाद यहाँ पे देखिए ड्राइवर्स दिखा देगा ग्राफिक्स वाला, तो उसी में आपको क्लिक करके यहाँ पे नीचे नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद कुछ नहीं करना है, वेट करना, यहाँ पे इंस्टॉल होने लगेगा, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, ग्राफिक्स है इसलिए यहाँ पे इस तरह प्रॉब्लम दिखा रहा है, ब्लैक हो जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे हो गया सक्सेसफुली अपडेट, बोल दिया विंडोज है सक्सेसफुली अपडेट your drivers, ठीक है। उसके बाद आपको क्लोज कर देना है और कुछ नहीं करना है। देखिए यहाँ पे अपडेट हो गया। अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि यहाँ पे स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना है और आपको करना क्या है, सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा ये वाला विंडोज अपडेट, ठीक है। तो इसमें आपको क्लिक करना है विंडोज अपडेट में और यहाँ पे आपको चेक करना है कि आपका विंडोज अपडेट है या नहीं है। यहाँ पे अभी खुलने दीजिए। देखिए यहाँ पे कुछ है रेड एरर दिखा रहा था, यहाँ पे कोई एरर नहीं होना चाहिए, यहाँ पे ग्रीन होना चाहिए, यानी कि विंडोज अपडेट होना चाहिए। ये जो मैंने अभी यहाँ पे अपडेट किया और ये जो अपडेट हुआ ये तभी अपडेट आपका होगा जब आपका विंडोज अपडेट रहेगा। विंडोज से ही, यानी कि हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज, उसी से ही ये जो है graphics Driver उठा लेता है। इसलिए आपका विंडोज जो है वो हर हाल में अपडेट होना चाहिए, तभी काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। नहीं तो फिर आप जो है मैनुअली graphics Driver को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने से भी। तो अपने से कैसे इंस्टॉल करना है ये मैंने बहुत सारे वीडियो में बताया है, तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पे जाके आप वीडियो को देख सकते हैं कि आप मैनुअली graphics Driver को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। सभी के बारे में बताया है, एनवीडिया हो गया, उसके बाद राइजन हो गया, इंटेल हो गया, सभी के बारे में बताया है। तो इसी तरह आप जो है दोस्तों अपडेट करके अपने ग्राफिक्स के प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये छोटी सी जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए और यदि आपका कोई सवाल है दोस्तों तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना सवाल पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind दोस्तों।